बिहार बोर्ड से जितने भी छात्र छात्राएं इंटर की बोर्ड एग्जाम 2024 में सम्मिलित होने जा रहे हैं, तो आज से आप अपना एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं। अभी के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि एग्जाम फॉर्म भरने के लिए जो ये ऑफिशियल अपडेट है वो मैं समझाऊंगा। उसके साथ साथ art, science, commerce, vocational course सभी का एग्जाम फॉर्म इस साल किस रूप में जारी किया गया है और कहां पे कौन सा जानकारी भरना है, ये आपको सीख कर तभी आप एग्जाम फॉर्म भरिएगा। नहीं तो एग्जाम फॉर्म में आप थोड़ा सा भी गलती करेंगे तो आपके एडमिट कार्ड में जो है उसमें त्रुटि आएगा, फिर आपको सुधार कराने में काफ़ी कष्ट की सामना करना पड़ेगा। और वहीं पे अगर एग्जाम फॉर्म आप अच्छा से भर के अपने स्कूल कॉलेज में जमा कर देते हैं तो समझिए आपका एडमिट कार्ड बिल्कुल अच्छा से आएगा, उसमें कोई भी त्रुटि नहीं रहेगा और आपको एग्जाम देने में कोई भी कठिनाई नहीं होगा। तो चलिए पूरा विस्तृत वीडियो है, ध्यान से देख लीजिएगा अंत तक। पूरा जो अपडेट है वो मैं आपको समझाऊंगा, उसके साथ साथ एग्जाम फॉर्म कैसे भरना है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, कल भी मैं आपको सूचना दिया था कि आज से अर्थात कि 26 से आप एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं, यहाँ पे स्पष्ट रूप से बताया गया है और आपका ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन कार्ड भी आज से मिलेगा। अब देखिए एग्जाम फॉर्म में इस साल थोड़ा सा बदलाव किया गया है। जो भी विद्यार्थी नियमित कोटि से या स्वतंत्र कोटि से परीक्षा देंगे तो आपका जो एग्जाम फॉर्म आया है ना, तो पहले क्या होता था कि एक कॉमन सा एग्जाम फॉर्म आता था, उसमें सभी विद्यार्थियों को भर कर देना होता था। लेकिन इस साल जो भी विद्यार्थी स्वतंत्र कोटि से या नियमित कोटि से जिनका रजिस्ट्रेशन हुआ है 2022 से 24 के सत्र में, तो उनको क्या करना है कि आपका एग्जाम फॉर्म आपकी स्कूल कॉलेज में जो आपका आया है वो सिर्फ आपका है, जो दूसरे छात्र का है, मतलब कि हर एक का जैसे आप डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड देखते थे, रजिस्ट्रेशन कार्ड देखते हैं, वैसे ही एग्जाम फॉर्म भी हर एक विद्यार्थी का अलग अलग जारी किया गया है। और जिनका और उसमें क्या है कि आपको आसान कर दिया गया है कि 1 से 17 तक आपका विवरण भरा हुआ है, 1 से 17 तक जो कलम है वो पहले से भर कर आया है, प्रिंटेड है। बस आगे जो है आपको बताया जा रहा है कि उसमें कोई भी छेड़छाड़ या परिवर्तन आपको नहीं करना है। आगे 18 से 35 तक के विवरण को आपको भरना है, ठीक है। तो 18 से 35 तक में क्या क्या विवरण है, कैसे भरना है, अभी मैं आगे बताऊंगा। तो ये क्लियर समझना है कि जो भी विद्यार्थी मतलब मान लीजिए पूर्ववर्ती हैं, कंपार्टमेंटल, तो कि पिछले साल उनका रजिस्ट्रेशन हो गया था लेकिन किसी कारण उस परीक्षा में भाग नहीं लिए या परीक्षा में भाग लिए फेल कर गए, फिर इस साल एग्जाम देंगे या अंक वगैरह में बढ़ोतरी चाहते हैं, तो उनको पूरा फॉर्म भरना है। और बाकी विद्यार्थियों को जो सीधे सीधे पहली बार एग्जाम में सम्मिलित होने जा रहे हैं उनका इसी साल रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो आपका 1 से 17 तक प्रिंटेड है, आपका पूरा जानकारी बस 18 से 35 तक के बॉक्स में भरना है। कैसे भरना है आगे मैं बताऊंगा, पहले ऑफिशियल अपडेट समझते हैं। आज से लेकर 9 तक अपने विद्यालय में जाकर आपको अपना मतलब कि एग्जाम फॉर्म भर देना है, ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन कार्ड प्राप्त कर लेना है। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि एग्जाम फॉर्म जब भर के देंगे अपने विद्यालय में, वहां पे जाएंगे लोग आपको डाउनलोड करके देंगे, फिर उसको भर के आपको देना है। और विद्यालय का प्रधान का हस्ताक्षर मुहर जब हो जाएगा तो उसका एक फोटो कॉपी अपने पास जरूर रखिएगा भविष्य के लिए, ताकि आपका मान लीजिए एग्जाम फॉर्म वगैरह छड़ता है तो आप ये क्लेम कर पाए कि हाँ मैंने एग्जाम फॉर्म भर के जमा किया था, स्कूल कॉलेज की गलती। यहाँ पे स्पष्ट रूप से बताया जा रहा है अपडेट में। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे पूरा विस्तृत अपडेट है। यहाँ पे कितना रुपया फी लग रहे हैं, तो कॉमन फी की बात करें तो 1430 रुपया और बाकी अलग अलग नियमित स्वतंत्र कोटि के छात्रों के लिए अलग अलग फी है। देख लेते हैं कि एग्जाम फॉर्म किस रूप में जारी किया गया है और कैसे आपको भरना है सभी जानकारी।
देखिए आर्ट, साइंस, कॉमर्स सभी एग्जाम फॉर्म की हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे साइंस फैकल्टी वालों के लिए एग्जाम फॉर्म इसी रूप में जारी किया गया है और जो भी रेगुलर कंपार्टमेंटल इंप्रूवमेंट या क्वालिफाइंग कैटेगरी के छात्र देखिए 2022 से 24 सत्र का एग्जाम फॉर्म है, उनको ये सभी जानकारी भरना है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, जिनका रजिस्ट्रेशन इस सत्र में हुआ है, अर्थात कि जिनका 2022 से 24 के सत्र में रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो आपका जो बताया गया था कि 1 से लेकर और यहाँ तक देखिए 17 तक की जानकारी आपका पूरा ये प्रिंटेड रहेगा, ठीक है। आपको इसमें कुछ भी भरने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे जैसे ही आप स्कूल कॉलेज से एग्जाम फॉर्म प्राप्त करेंगे तो यहाँ पे आपको बस अपना फोटो चिपकाना होगा, सिग्नेचर यहाँ पे करना होगा। यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ईयर पहले से भरा रहेगा, यूनिक आईडी इस साल प्रिंटेड जारी रहेगा। यहाँ पे स्कूल स्टूडेंट का कैटेगरी यहाँ पे रहेगा, आपका स्कूल का कोड, कॉलेज का कोड, डिस्ट्रिक्ट का नाम, आपका नाम, आपके माता पिता का नाम, ये सभी जानकारी प्रिंटेड रहेगा। डेट ऑफ बर्थ, मैट्रिक किस साल आप पास किए थे, उसमें roll code, roll number, passing year क्या था, जेंडर आपका क्या है, सभी आपके रजिस्ट्रेशन कार्ड के अनुसार भरा रहेगा। कास्ट कैटेगरी आपका कौन सा है, आप विकलांग कोटि के छात्र हैं या नहीं, नेशनलिटी आपका इंडियन, धर्म आपका कौन सा है, यहाँ तक आपको कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है। एग्जाम फॉर्म में जो मैं खाली दिखा रहा हूँ, यहाँ तक आपका इस साल प्रिंटेड जारी किया गया है, ठीक है। सभी विद्यार्थी, ये तो कॉमन एग्जाम फॉर्म है, सबको समझाने के लिए जारी किया गया है, बट आगे जो आपका एग्जाम फॉर्म मिलेगा वो आपके नाम से होगा। और यहाँ तक कुछ भी जो टिक किया गया है उसमें आपको अपने से कुछ भी बदलाव नहीं करना है, आपके रजिस्ट्रेशन कार्ड के अनुसार होगा। अब यहाँ नीचे 18 से आपको जानकारी भरना है, लेकिन इससे पहले आपको सबसे पहले एग्जाम फॉर्म भरने से पहले अपने विद्यालय से आपको अपना ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन कार्ड प्राप्त कर लेना है और रजिस्ट्रेशन कार्ड के अनुसार ही आपको एक एक जानकारी भरना है। अब ध्यान से समझेंगे, 18 नंबर पे यहाँ पे देखिए सभी विद्यार्थी को यहाँ पे आधार कार्ड नंबर भरना है, ठीक है। मेक श्योर आपके पास आधार कार्ड होगा, यहीं पे सभी विद्यार्थी गलती करते हैं। यहाँ पे आपको आधार कार्ड नंबर जरूर भरना है। अगर मान लीजिए और, और वहां पे देखिए 18 पर आधार कार्ड नंबर भर देंगे और 19 पे आपको सिग्नेचर नहीं करना है। काफी विद्यार्थी आधार कार्ड भी भरते हैं और सिग्नेचर भी करते हैं, क्योंकि 18 में क्या कहा था कि आपके पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड नंबर भरिए, आपने भर दिया। और 19 में यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि मान लीजिए वैसे विद्यार्थी जिनके पास आधार कार्ड आज तक बना ही नहीं है, वो यहाँ पे सिग्नेचर करके डिसाइड करेंगे कि मेरा आधार कार्ड किसी कारणवश आज तक नहीं बना है। अगर मान लीजिए वो गलती से वहां पे सिग्नेचर करते, वहां पे आधार कार्ड नंबर भी भरते हैं, यहाँ पे सिग्नेचर भी कर देते हैं, तो आपका, आपको अगर मान लीजिए पता चलता है बिहार बोर्ड के जांच में कि आपका आधार कार्ड नंबर तो था लेकिन आपने नहीं भरा, यहाँ पे सिग्नेचर कर दिया, तो आपका जो है, अ, मतलब कि आपका अभ्यर्थित्व यहाँ पे लिया, लिखा गया है रद्द कर दिया जाएगा, अर्थात आपको एग्जाम में सम्मिलित नहीं होने दिया जाएगा। तो ये 17 तक तो अपने को प्री प्रिंटेड मिलेगा, 18 में अपने को क्या करना है, आधार कार्ड नंबर भरना है। 19 में क्या करना है, ध्यान से समझ लेंगे, यहाँ पे कुछ भी नहीं भरना है, खाली छोड़ देना है। यहाँ पे विद्यार्थी का जो हस्ताक्षर है ये हस्ताक्षर अपने को नहीं करना है।
20 नंबर में देखिए आपको क्या करना है कि ये 20 नंबर है किनके लिए, जो क्वालिफाइंग कोटि के परीक्षार्थी होते हैं, जो पिछले साल भी पास एग्जाम दिए थे उनके लिए है। बाकी जो इस साल पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं उनको यहाँ पे कोई भी जानकारी भरने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे आपको रूरल या अर्बन जिस क्षेत्र से है, आप अगर शहरी क्षेत्र से हैं तो अर्बन को टिक करेंगे, ग्रामीण क्षेत्र से है तो रूरल को टिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको सब डिवीजन जहाँ पे आपका मतलब इंस्टीट्यूट जिस जिला में उसको भरना है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सही से भरिएगा, क्योंकि इसी मोबाइल नंबर ईमेल आईडी पे आगे आपका कार्ड एडमिट कार्ड आएगा, उसका सूचना दिया जाएगा। स्टूडेंट का नाम आपको हिंदी में अपना भरना है इसमें, और यहाँ पे आपको अपना मदर्स नेम भरना है में। यहाँ पे देखिए हिंदी में आपको भरना है, यहाँ पे ध्यान से देख लेंगे, आपको अपना नाम हिंदी में भरना है, मदर्स नेम भी हिंदी में, फादर्स नेम भी हिंदी में, क्यों? क्योंकि ऊपर इंग्लिश में आपका सभी जानकारी प्रिंटेड था। यहाँ पे आपको अपना एड्रेस भरना है इंग्लिश में। देखिए आपको अपना नाम, अपने माता जी का नाम, पिताजी का नाम हिंदी में, एड्रेस आपको इंग्लिश में भरना है, विलेज पोस्ट ये सभी चीज। फिर यहाँ पे देखिए आपको अपना मैरिड स्टेटस टिक करना है कि आप मैरिड हैं कि अनमैरिड हैं। अगर मैरिड होंगे तो मैरिड में अथवा अनमैरिड में आपको टिक करना है। अब यहाँ पे एक और बॉक्स है, अगर मान लीजिए आप मैरिड हैं तो इसमें लिखेंगे मैरिड, अगर यहाँ पे अनमैरिड टिक किए हैं तो इसमें लिखना है आपको अनमैरिड, इस तरह अंग्रेजी के कैपिटल लेटर में, ठीक है। तो बारीकी से समझ लीजिएगा, ऐसे ही आपको एग्जाम फॉर्म भरना है। अगर मान लीजिए कोई छात्र अनमैरिड है तो यहाँ पे अनमैरिड में टिक करेगा और इस बॉक्स को खाली छोड़ देगा, यहाँ पे कैपिटल लेटर में लिखेगा अनमैरिड। यहाँ पे आपको अपना account number, IFSC code, bank branch जरूर भर दीजिएगा। तो ऐसे ही कंपलसरी था, आप चाहे तो छोड़ भी सकते हैं, लेकिन बट मैं कहूंगा कि यहाँ पे अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड और बैंक ब्रांच का नाम सही सही भर दीजिएगा। यहाँ पे 33 नंबर में आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क भरना है, मार्क्स भरना है, तो जैसे आपके शरीर पे कहीं पे कट मार्क्स होगा, कहीं पे तिल वगैरह होगा, वो दो मार्क्स यहाँ पे भर दीजिएगा। और यहाँ पे देखिए किस मीडियम से आप एग्जाम में सम्मिलित होने जा रहे हैं, ये काफी महत्वपूर्ण है। कि आप इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं तो इंग्लिश को टिक करेंगे, अगर आप एग्जाम हिंदी मीडियम से देंगे तो हिंदी को टिक करना है। यहाँ पे क्या आपका माता पिता जो है वो किसी भी श्रमिक कार्य के लिए उनका रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो उनका लेबर कार्ड बना है, लेबर कार्ड का आप नाम सुने होंगे, लेबर कार्ड जो बन रहा था पीछे। अगर आपके माता पिता में किसी का भी लेबर कार्ड बना होगा तो यहाँ पे यस कीजिएगा, अगर नहीं बना होगा तो नो। अगर बना होगा लेबर कार्ड तो यहाँ पे उसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो आपको टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये भी एक नया कॉलम जोड़ा गया है। अगर आपके माता पिता का लेबर कार्ड किसी का भी बना होगा, माता या पिता का, तो यस करेंगे, अगर नहीं बना है तो नो। अगर कोई भी श्रमिक में उनका जो है निर्मित श्रमिक में उनका रजिस्ट्रेशन हुआ है तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर भर दीजिएगा। काफी चीज नया जोड़ा गया है। 35 नंबर तक एक आपका काम कंप्लीट हुआ। 36 नंबर में आप जो भी विषय लिए होंगे, जैसे इंग्लिश हिंदी इसमें सबका है, तो यहाँ पे इंग्लिश या हिंदी जो भी आपका ग्रुप में मतलब कि होगा उस सब्जेक्ट को चयन कीजिएगा। देखिए विषय को कैसे चयन करना है, तो आप मैं बोला कि पहले आपको रजिस्ट्रेशन कार्ड प्राप्त करना है और रजिस्ट्रेशन कार्ड पे आपका विषय होगा तो उसी से यहाँ पे देखकर इंग्लिश या हिंदी पहले ग्रुप में होगा तो उसको चयन करेंगे, दूसरा में जो भी होगा इंग्लिश हिंदी जो भी भाषा लिए होंगे सभी रजिस्ट्रेशन कार्ड पे होगा, वहां से देख देख कर आपको चयन करना है। फिजिक्स केमिस्ट्री बायो जो भी आप लिए होंगे तो उसको टिक करेंगे, मैथ भी है तो आपको मैथ को भी टिक करना है। एडिशनल सब्जेक्ट को यहाँ पे लिए तो उसको यहाँ पे एक टिक कर देना है। और ये सभी विषय में तो कोई जानकारी आपको अपने से नहीं भरना है, वो आपका रजिस्ट्रेशन कार्ड पे होगा उसी के अनुसार भरिएगा।
फिर यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको अपने पेरेंट या गार्जियन का सिग्नेचर कराना है। यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर हिंदी में करना है, यहाँ पे इंग्लिश में, और आपको जमा कर देना है। यहाँ पे प्रिंसिपल का सिग्नेचर होगा। तो इस तरह साइंस का एग्जाम फॉर्म यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। और ध्यान से देखिएगा, अंत में मैं सभी एग्जाम फॉर्म डाउनलोड करने का लिंक भी आपको दे दूंगा। अब देखिए यहाँ पे जो भी विद्यार्थी कॉमर्स से हैं तो उसी तरह आपका ये सभी जानकारी प्रिंटेड रहेगा। यहाँ पे फोटो सिग्नेचर सेम चीज है, आपको कहीं पे भी देखिए कोई भी बदलाव नहीं करना है। जिस तरह मैं वो बता रहा था कि आधार अठारह नंबर में आधार नंबर भरना है, उन्नीस में यहाँ पे सिग्नेचर नहीं करना है, पूरा जानकारी आपका भी सेम है। उसी तरह के आपके माता पिता में कोई भी अगर मान लीजिए श्रमिक कार्य के लिए रजिस्ट्रेशन हुआ होगा तो यस नो, देखिए यहाँ तक कोई भी जानकारी आपको भी बदलाव नहीं करना है। सीधे सब्जेक्ट की बात करें तो सब्जेक्ट आपका जो रजिस्ट्रेशन कार्ड पे होगा उसी हिसाब से आपको business study, economics, accountancy, EPS जो भी आप लिए होंगे उसका आपको चयन करना है। कि बस बिल्कुल सेम है। नीचे आपको भी सिग्नेचर वगैरह करना है, अपने पेरेंट्स से सिग्नेचर कराना है, अपना हिंदी में और इंग्लिश में करके और स्कूल में जमा कर देना है। बस विषय अलग है, बाकी पूरा जानकारी यहाँ पे सेम ही आपको भरना है। इस तरह जो भी विद्यार्थी वोकेशनल कोर्स के हैं तो आपका भी एग्जाम फॉर्म सेम है, उसी तरह कोई भी बदलाव नहीं किया गया। देखते चलिए, यहाँ पे मैं पूरा फॉर्म दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे पैंतीस तक सभी को सेम जानकारी भरना है, जैसे मैंने ऊपर एक फॉर्म में बताया वैसे ही सभी जानकारी सही से भरिएगा। आगे बस आपका विषय वगैरह अलग है तो अपने हिसाब से जो भी आपका रजिस्ट्रेशन कार्ड पे विषय होगा उसका यहाँ पे आपको चयन कर लेना है। सेम देखिए आर्ट्स फैकल्टी का भी एग्जाम फॉर्म सेम जारी किया गया है। यहाँ तक सत्रह तक आपका भी सभी जानकारी प्रिंटेड रहेगा। अठारह पर उसी तरह आधार कार्ड नंबर, कोई भी यहाँ पे बदलाव नहीं है, पूरा जानकारी उसी तरह भरना है जैसे एक हम लोग सीखे हैं बारीकी से किस तरह कहाँ पे कौन सा जानकारी भरना है। और यहाँ पे बस आपका विषय वगैरह अलग रहेगा तो आपका जो भी रजिस्ट्रेशन कार्ड पे जिस ग्रुप में जितना विषय होगा उसी हिसाब से यहाँ पे चयन आपको भी करना है और सिग्नेचर करके जमा कर देना है। पूरा एग्जाम फॉर्म मैंने आपको दिखाया आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स और वोकेशनल कोर्स का, जैसे मैंने बताया उसी तरह सभी जानकारी आपको भर देना है। अब चलिए मैं आपको बता दे रहा हूं कि कैसे आप डाउनलोड करके देखेंगे खुद से कि कहां पे कौन सा जानकारी भरना है और कितना फी वगैरह लग रहा है। एग्जाम फॉर्म डाउनलोड करने के लिए और उसके साथ साथ पूरा जो विज्ञप्ति आया है उसको पढ़ने के लिए कितना फी लग रहा है, आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन कीजिए और गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम जो स्पेलिंग लिखा हुआ है A r carrier point आपको टाइप करना है और सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा और A R carrier point dot com website यहाँ पे शो होगा। सिंपल से आपको इस A R carrier point dot com website पे क्लिक कर देना है और नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे देखिए Bseb अपडेट में आपको सबसे ऊपर मिल जाएगा bihar board inter exam form 2024। Simple सा आपको इस पोस्ट पे क्लिक कर देना है और 2024 एग्जाम फॉर्म की एक एक जानकारी यहाँ पे आपके सामने ओपन हो जाएगा। कब से कब तक डेट है पूरा जानकारी देख सकते हैं, कितना फी वगैरह लग रहा है पूरा यहाँ पे अपडेट है। नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जाम फॉर्म जिस भी स्ट्रीम का डाउनलोड करना है यहाँ पे क्लिक here बना है, अपने स्ट्रीम के हिसाब से क्लिक here पे क्लिक कीजिएगा।
आपके सामने इस तरह पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए सभी एग्जाम फॉर्म का लिंक है। तो यहाँ पे जो डाउनलोड बटन है, अगर मान लीजिए साइंस का डाउनलोड करना है और यहाँ पे कॉमर्स का, आर्ट्स का, जिसका भी डाउनलोड करना है, यहाँ से डाउनलोड करके सिर्फ आप देख सकते हैं कि हाँ मतलब किस रूप में जारी किया गया है। नहीं तो मैंने बताया इस साल सभी जानकारी आपका प्रिंटेड आया है, जैसे मैंने एग्जाम फॉर्म में दिखाया कि एक से सत्तर तक प्रिंटेड है और बाकी इसी रूप में भरना है जैसे हम लोग सीख चुके हैं। तो एग्जाम फॉर्म अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आकर लिंक दिया गया, यहाँ से लिंक एक्टिव है, डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे आपको जो अपना एग्जाम फॉर्म होगा वो स्कूल कॉलेज से प्राप्त करना होगा। कर रहा हूं आप समझें कि किस रूप में आर्ट साइंस कॉमर्स वोकेशनल परीक्षा 2024 के लिए आपके इंटर का एग्जाम फॉर्म जारी किया गया, कहां पे कौन सा जानकारी आपको भरना है, काफी आसान कर दिया गया। बारीकी से आप बस देखे होंगे अगर ये वीडियो तो आधा जानकारी तो आपका प्री प्रिंटेड है, बाकी खाली स्थान पे कहां पे क्या भरना है मैंने बता दिया, उसी रूप में एग्जाम फॉर्म भरिएगा तो आपके एडमिट कार्ड में कोई भी त्रुटि नहीं रहेगा। बाकी जानकारी यहां से अगर आप पढ़ सकते हैं, एग्जाम फॉर्म भी डाउनलोड करके सैंपल देख सकते हैं कि किस रूप में एग्जाम फॉर्म जारी किया गया है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।